तुम देना साथ मेरा, वो हम नवार जिससे एक माँ अपने बच्चे का ख्याल न रख सके, उसकी जिम्मेदारियां न उठा सके, मुझे न आप से कोई बात ही नहीं करे, मैं, मैं, मैं देखता हूँ मामी जी, सोने दो से, बटरा हुआ था, सोने दो, मामी यहां क्या कर रही है? तुम्हें इस वक्तिया तुम्हें अपने बेटे की चिंता होनी चीए, या फिर इस बात की, कि तुम्हें अपने पती खा भरोसा तोड़ा है, नहीं, तोड़ा नहीं है, चक्ना चूर किया है मानफ, प्लीज, ओवर्याक मद करो, मैंने कुछ भी नहीं किया है, और वो रिहर्सल का वेन्यू टीम ने चेंज किया था, मैंने नहीं, डिरेक्टर सर को लगा कि अगर मैं नहारिका जैसे ड्रेस अप होंगी, तो मुझे केरेक्टर को समझना, फील करना और एक्त करने में आसानी होगी, इसलिए मैंने ऐसे कपड़े पहने, बना मुझे कोई शौक नहीं है, ये सब मेरे काम की डिमार्ड है, इसलिए मुझे करना पड़ता है, और आगे चल के भी करना पड़ेगा, करना पड़ा, अक्को तुमसे कोई जबरदस्ति नहीं करवा रहा है, तुम अप ये से नहीं मिलता है कांक्षा, और सचकाउंड, मुझे तो लगता है तुम्हेर ले हमारा रिष्टा कोई माइन नहीं रखता, तुम ऐसा सूच भी कैसे सकते हो माना, मैंने ऐसा कभी कुछ नहीं किया, जिससे तुम्हारा भरोसा टोटे, और ना कभी करूंगी, मैं तुम् जिलो मेरे साथ, क्या करी, मैं यद्धू इस सिफ्टे हाथ रख्के कसम खा क्या माना कुछ नहीं तुम्हारा ट्रस्ट कभी नहीं तुलूंगी, किसी का कुछ भी रादा हो, और मैं हमारे रिलेशन पे कभी आज नहीं आने देंगा, अब तुम्हारा ट्रस्ट करोगे ना म आज़ में तुम्हारा ट्रस्ट करोगे नहीं तुम्हारा टूटी ना जिस दिन ये डूर टूटी ना तुम्हारा टूटी ना शमझ लेना ये रिष्टा भी टूटे है अगर मैं मानव का शक्त दूर नहीं करने देता, तो ये मुझे कभी उस प्ले में आक नहीं करने देता, नहीं, अब मुझे कोई नहीं रोक सकता, मैं जो मुकाम हासिल करना चाहती हूँ, फुक करके ही रहूँगी थे रहूँगी थे रहूँगी थे रहूँगी अगर मानव ने देख लिया तो खाम खाब बढ़क जाएगा ओन क्यों कर रहे हैं हाई, सब जी के पूँआ हाँ, नाव, गुड़नाइट साइलेंट पर रख देती हूँ मिस्टर बाच्पाय ने मिस्टर बाच्पाय के साथ लुका छुपी का खेल शुरू करतिया है तभी तो इतनी हरबड़ी में मेसेज़िस आ रहे हैं और एक यह है, मिस्टर बाच्पाय यहने अंदाज अभी नहीं है कि खेल शुरू हो गया है मिस्टर कपूर आज़ आपकी श्माइल को कुछ वाइल लगी है इरादा क्या है जनाब किसी पत्थर की मुरत से महुबत का इरादा है अरश्टिष की तमन्ना है इवादत का इरादा है आज का रिहसल थमाकेदार होने वाला है देखती चाहो वाँ, क्या बात है Mr. Kapoor आईये यह प्लीज, नियारीका जी आईये रिहादर शुरू करते है यह सुरू करते है अपने अपनी पोजिशन ले लिए यह सुरू यह स्क्रिप्त, यह आपकी स्क्रिप्त है यह इड़ जाए तो शुरू करें, जी सर रेड़ी यह सब वन, टू, थ्री एक्शन नियारीका तुम चाहो तो उस खाली कम्रे की हर एक चीज तुम्हारी उसकती है मैं, मेरा दिल, मेरे चस्पात, मेरे दिन, मेरी रात, इस सब खुछ नियारीका नियारीका तुम्हारे अंदर एक जिद है एक चाम है जो मुझे तुम्हारे बारे में सोचने पर मजबूर कर दिया है हा, मैं शादी शुदा थी एक बच्चे की माँ भी हूँ लेकिन ये बातें मुझे मेरी आगे की जिंदगी तुम्हारे साथ बिताने से नहीं रोक सती हमारा आने वाला कल साथ लिखा है बैभाव मैं लव यू नियारीका करो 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 wasn't निहारी का अखांग्षा तुम्हारी हिम्माद कैसे हुई मुझे किसका नेकी किसमें वहां नेका था तुम्हारी लिए तुम्हारी लिए सिर्फ एक प्ले होगा लेकिन मेरे लिए यह तुम्हारी लिए नहीं है मेरे लिए यह मेरा गुजराओवा खूसुरत कल है इसे में दोबरा जी रहा था तुम्हारे साथ और तुम्हारे साथ यह सीन की रियरसल करते वक्त मैं भूल गया प्ले और रियालिटी के बीच का फर्क भूल गया मेरे लिए तुम मेरी नहीं हारिका का यारेक्टर करती हूं कोई अक्टर्स नहीं थी और कि खुद नहीं हारिका थी उठी मेरे सामने मुझसे भूल हो गया है मैने लाइन क्रॉस किये कि प्लीज थो मुझे माफ कर तुम्हों हो सके तो यह भुला दो और.. नो मैं यह नहीं बूछ सकती कभी नहीं मन्जिल कोई भी हो उस तक पहुँचने के लिए पहला कदम तो बढ़ाना ही पड़ता है कितनी जल्दी यह पहला कदम बढ़ेगा उतनी ही जल्दी मन्जिल करीब आएगी भाया एक लेट पानी पूरी बनाना तीखा बदाना जी मेडम भाया मैंने कहा था तीखा और तीखा अड़ करो जी में बनाता हूँ और तीखा नहीं बन से था यह क्या मेडम तीखा ही तो है अजलौारी नजहर को बूरी नजहरे वसात्मी की तुमपे बुरी नजहर और उसाइम की तुमपे इस चरह से जुत को देख रहा था ऐसा लग रहा था कि उसको तुमारे सिवा और कुछ मुनजहर ही नहीं आ रहा क्या गरिए? वियत हुए इस्सित पे हाथ रखे कसम खा कियो माना? मैं तुम्हारा ट्रस्ट कभी नहीं पूरूँगी. किसी का कुछ भी इरादा हूँ. पर मैं हमारे रेलेशन पे कभी आज नहीं आने दूँगी. तुम्हारा विए थी पोब आantage हैं। कर दो क्यान का कृल मैं थात? इस वक्त खर पे कौन है? ममा? क्या थो? बदा आज आप स्कूल ली कहें? मैंने चुट्टी गर दी स्कूल मैंने कहा एक दिन अराम करने से हमारा इंस्टाइं डफर तो नहीं बन जाएगा नहीं मैंने गाना? हाँ, नहीं बने गाना बाइसाब का ख्याल रखने के लिए मैंने भी चुट्टी ले ली ममा, आज आप ही जल्दी आगई हाँ, वो तो आना ही था मैंने सोचा जल्दी घर जाके यथू का ख्यार रखना जाए इसलिए मैंने भी चुट्टी ले ली इस हिसाब से आजिम बाज़पएस फैमिली नहीं आजिम चुट्टी इस फैमिली है आज ममा टाड़ा दोनों ने में ले चुट्टी लिये तो आप दोनों को मझे मैजिक के सीवी देनी होगी माशे थाल आपको मेरे फोन में गेम खेला था ना? आकरी बार मिल रहा है जाज आकी केलिए तुमारे असल में कुछ होगा किया? तुमारे आखे सूजी दिख रही है जैसे तुम रोही हो वो प्ले में एक रोने का सेन था शाइब उस वज़ा से मानव मैं सोच रही थी कि मैं ये प्ले छोड़ दूँ क्या? हाम मैं नहीं करना चाहती है तो कल तक तो तुमारे ले प्ले सब कुछ था तो फिर आज अचानक से क्या हो गया है? मानव मुझे अपने हर डिसीजन के लिए एक्स्प्लेनेशन क्यूं देनी पड़ती है क्या मेरा इतना कहना काफी नहीं है कि मुझे इस प्ले में काम नहीं करना? उस वैभव ने तुमारे साथ कोई बद्तमीजी किया कहा था मैंने तुमें क्या किया उसने? नहीं अगर उसने तुमारे साथ कुछ किया तो मुझे बताओ क्या किया उसने? वैसे भी मानव को वैभव की नियत पे शक है ये बता दिया तो पता नहीं क्या करेगा बोलो, क्या किया उसने? मानव, तुम्हें लगता है कि मैं किसी को अपने साथ बत्तमीजी करने दूगी? मुझे ये प्ले करना ही नहीं है इसकी स्क्रिप्ट का न सर है न पैर है और निहारिका का केरेक्टर? वो तो मेरी समध से ही परे है और वो इस चुपिट सा डिरेक्टर आलोगदा अबने आपको हॉलिवूड का डेरेक्टर समझता है मुझे तो अब जहिला ही नहीं जा रहा है मुझे लगता है मैं यह सब के लिए बनी ही नहीं हुगी क्या हुआ तुम उन पंद्रा लाग के बारे में सोच रहो जो वेभव ने हमें दिये थे अग को मैं एक बार फेल हूँ हूँ इसका मतलब यहनी कि मैं बार बार फेल उता रहूँँ जमीन आसमा ने कर तूँगा लगिए विमारे फंद्रा लाग लागे दोगा फिर जाके मार देन उसके मूंपे तुम कह रहे है तो ठीक है पर अब मुझे कुछ दे के लिए अकेला शुड़ दो इलकुल नहीं बल्कि आज तुम मैंने प्लान किया था कि हम तीन उपने फेरवेट आज स्क्रीम पालर जाएंगी तो मिस्स बाजबे आज कोई बहाना नीचे लेगा तंक यू अकू अच्छा में जल्दी से बंगलो का काम निप्टा के आता हूं तुम यथू को तेयारकना और फिर आम लोग चैलेंगे यथू, Master, Yatharth! जल्दी आप जाओ जुष्पीने! अभी ड़र बंगलो जा के अपना काम निप्टाएंगे इक है और फिर शामका ममलोग पता है कह वह जाएंगे आप है आज से अने? येह! येह! आज़ आज़ Akangshah, meet me at the cafe. It is very urgent. तुम्हें इस किस वाले इंसिडिन्ट के बारे में मानव को नहीं बताया ना? अभी तक तो नहीं बुड़ और बताना भी मत मैना वो इस अपॉरचुनिटी बिभी ताला लगा देगा आइ तिंक ताला तो वेभभ ने अपनी उस हरकत से वैसे ही लगा दिया उसनी जैसा मेरे साथ बिहेव किया है ना? मैं उसके पास कभी वापस नहीं जाओंगी आइ यू क्रेजी अकांग्शा? ग्रो आप तो मानव की तरह क्यो बात कर रही हो यह? मिडल क्लास वाइव के हिसाब से देखा जाए तो यह बहुत बड़ी बात है पर एक अक्ट्रिस के नजरिये से देखो तो इस नथी तुम्हारा कोस्टार जजबात में बह गया था बस बस? जजबात में बह गया था बस? अकांग्शा यार तुमने उसकी बीवी के कपड़े पहने थे और उसको वैसे ही प्रपोस कर रही थी तुम और वो हमेशा से कहते हुए आया है कि जब भी वो तुम्हे देखता है उसे उसकी वाइफ की यहाद आती है इंट यो नोटिस जब तुम अनकंफरटेबल होती हो क्लोस सीन से वो आलोगदा को सीन्स चेंज करने के लिए के लिए कह देता है तो भी इससे वैभव कपूर को अपनी हद पार करने का हक नहीं मिलता तुम्हे क्या लगता है वैभव कपूर के पास लड़कियों की कमी है हजारो लड़किया उसकी सपने रेखती है उस पे मरती है मुझे कोई फर्क मी पढ़ता किस पे कौन मरता है अकु लिसन तुम्हें वाइभव कपूर के पास आक्शिन की कमी नहीं है पर अपने सपने पूरे करने के लिए तुम्हारे पास ये लास्ट ऑप्शन है तो थिंक कैफुली अगर तुम्हें ये रोल नहीं करना तो लेट मी लूँ मैं बाग की तुनों लड़कें से बात करोंगे और हां, वो अडवांस तुम्हें लॉटाना होगा हुआ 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 हुआ